हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे श्रीलंका वर्सेस इंडिया का बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा तीसरा उनके बारे में। ये जो टी ट्वेंटी मुकाबला तीसरा खेला जाएगा वो खेला जाएगा श्रीलंका और इंडिया का बीच। ये इंडियन समय अनुसार कल शाम को सात बजे खेला जाएगा। कल शाम को सात बजे जो मुकाबला होगा उस मुकाबले में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, साथ ही साथ आप लोगों को स्ट्रॉन्ग कौन सा टीम है, कमज़ोर कौन सा टीम है, और आप लोग श्रीलंका का आज कमज़ोर समझेंगे, लेकिन श्रीलंका आज इंडिया पर भारी पड़ने वाला है, क्योंकि रिसेंट के मैच हेड टू हेड मुकाबला इंडिया जीते हैं। मैं ये नहीं चाहता हूं कि इंडिया हार जाए, लेकिन श्रीलंका जो है आज इंडिया पर भारी पड़ने वाला है। क्यों भारी पड़ने वाला है इनका रीज़न बताऊंगा। और रिसेंट के फॉर्म में कुछ प्लेयर न्यू प्लेयर एंट्री किया है, क्योंकि लगातार दो मैच मुकाबले श्रीलंका हार कर आया है, जिसके कारण लाइनअप में बदलाव जरूर करेगा श्रीलंका। जब लाइनअप में बदलाव करेगा तो पावर पूरा जान जीव लगा देगा इंडिया को हराने के लिए। इसलिए आज श्रीलंका का पल्ला भारी पड़ने वाला है इंडिया पर। भले जीतेगा इंडिया, मैं भी चाहता हूं इंडिया जीते। हर कोई इंडियन वासी इंडियन का खिलाफ तो नहीं है, लेकिन आप लोग को कहना पड़ता है कि भारी और स्ट्रॉन्ग की बात है। आप लोग ये सोचते होंगे इंडियन होकर इंडिया का खिलाफ करता है, हराने के लिए सोचता है। मैं ये सोचता कभी नहीं हूँ, क्योंकि मुझे अनुभव है, एक्सपीरियंस है, इसके आधार पर मैं बता देता हूँ। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए विकेट कीपर सेक्शन में केडे मिशन रिसेंट के फॉर्म अच्छे हैं, लेकिन इंडिया का खिलाफ इनका बल्ला अभी चल नहीं रहा है। दो मुकाबले खेले हैं, खास प्रदर्शन नहीं किया है। आज जो है ऋषभ पंत खेलेगा नहीं, एक मुकाबले में ऋषभ पंत की भी बदलाव आया है। आज जो है के परेरा के परेरा भी नहीं खेलेगा, इनका भी लाइनअप में नाम शामिल नहीं है। आज संजू सैमसन तीन नंबर में बैटिंग करने आएगा, लेकिन श्रीलंका के खिलाफ खास इनके भी बल्ले एक मुकाबले में खेले हैं, नहीं चला है। सिलेक्शन परसेंट लो है, अच्छे खासे बैट्समैन के रूप में कह सकते हैं। और ये भी संजू सैमसन लाजवाब बैटिंग करता है।
इसलिए आप लोगों को खेलने का चांस ये दो विकेट कीपर को मिल सकता है। अभी फ़िलहाल के लिए लाइनअप में नाम शामिल है इन दो विकेट कीपर को। दो विकेट कीपर में से अगर आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग, मेगा जीएल, जीएल का सेफ टीम लगाते हैं तो इन दोनों में से दोनों को ट्राई कर सकते हैं या दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। अगर ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाते हैं तो आप लोग किसे ट्राई करने है और क्यों करना है, रीजन भी बताएंगे ताकि आप लोग एक अच्छे खासे टीम क्रिएट कर लें। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बैट्समैन में। बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है वो है बैटिंग पिच, गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर 180 है। वेन्यू फरकंड इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का में खेला जाएगा। ये जो इंटरनेशनल स्टेडियम जो खेला जाएगा यहाँ तो बैटिंग दर्शा रहा है, लेकिन मेरे अनुभव और एक्सपीरियंस कहता है ये वायलेंस पिच है। और यहाँ पर पेसर को दर्शा रहा है, लेकिन यहाँ पर स्पिनर और पेसर दोनों लाजवाब प्रदर्शन करेगा। अगर आप लोग पेसर को ज़्यादा लेकर जाएंगे तो भी नुकसान होगा, अगर आप लोग ज़्यादा स्पिनर को लेकर जाएंगे तो भी नुकसान होगा। इसीलिए अगर आप लोग नुकसान से बचना चाहते हैं तो दोनों के साथ जा सकते हैं। मेरे हिसाब से 50% पेसर को सपोर्ट करता है, 50% स्पिनर को। और ये पिच ना तो बैटिंग है ना तो बॉलिंग, ये पिच है वायलेंस पिच और यहाँ पर बैटिंग दर्शाया गया है। अब मैं यहाँ पर सूर्य कुमार यादव के बारे में बात कर लेते हैं। सूर्य कुमार यादव का लाइनअप में नाम 3 नंबर से 4 नंबर में अभी शामिल है। 4 नंबर में शामिल है, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा। जब सूर्य कुमार यादव 4 नंबर में आने के बावजूद भी अच्छे खासे प्रदर्शन किया है। और जब जब श्रीलंका का अगेंस्ट मुकाबले हुआ है, चाहे 5 साल पहले हो चाहे 2 साल बाद हो, लेकिन सूर्य कुमार को बल्ले चमकता है श्रीलंका का गेंद। इसलिए सेफ प्लेयर के रूप में तो सूर्य कुमार यादव तो रहबे करेगा, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन आज सूर्य कुमार यादव को सोच समझ कर लेना है। और आज भी सूर्य कुमार यादव को बल्ला चल सकता है। यहाँ पर बात कर लेते हैं पादु निशंका। रिसेंट के फॉर्म अच्छे नहीं है, लेकिन इस ग्राउंड पर इंडिया के टीम के खिलाफ खास तो नहीं, 33 का एवरेज है, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा। अब बात कर लेते हैं जायसवाल। भाई इन सबको जायसवाल का रिकॉर्ड रिसेंट के फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है। 2 मुकाबले खेले हैं, दोनों में इनका बल्ले चले हैं। आज शुभमन गिल नहीं खेलेगा, शुभमन गिल नहीं खेलेगा। ए शंका को खेलने का चांस है, लेकिन 5 नंबर में है। ये श्रीलंका का बैट्समैन है, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है।
केडी मिश्रा रिसेंट के फॉर्म भी बहुत बुरी है और फिलहाल में इसका खास प्रदर्शन भी नहीं है और पिच भी आज बैलेंस है, इसीलिए मैं कहता हूँ ज़्यादातर हाई सिलेक्शन परसेंट वाले बैट्समैन को इग्नोर कर कर लो सिलेक्शन परसेंट वाले ऑलराउंडर या बॉलर को लीजिएगा तो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अब देखिए मैं क्यों लेता हूं और क्यों लूँगा, किस कारण से लूँगा। अब ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में डब्लू हसरंगा अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा, ठीक ठाक उम्मीद लगा सकते हैं। हार्दिक पांड्या हमेशा अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा। यहाँ पर दूर का हम अच्छे खासे कर रहा है, हेड टू हेड मुकाबले ठीक ठाक किया है। अब यहाँ पर अक्षर पटेल का रिसेंट के फॉर्म अच्छे हैं, हेड टू हेड मुकाबले भी जिस तरह से खेला है अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है। शिवम दुबे का अच्छा खासा रिकॉर्ड है, अगर शिवम दुबे खेलेगा तो ड्रम कार्ड यूनिक के साथ साथ अच्छे खासे। विंडो सर हसरंगा अगर आज लाइनअप में तो नाम शामिल नहीं है, हो सकता है खेलने का मौका मिल जाए तो अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा। रियान पराग एक मुकाबले खेले हैं, ठीक ठाक विकेट निकाले हैं, ठीक ठाक उम्मीद किए हैं। अब ये पर सात ऑलराउंडर है, सात ऑलराउंडर का रिकॉर्ड अच्छे हैं। अब इन सात ऑलराउंडर का रिकॉर्ड अच्छे हैं तो किसे लेना है, क्यों लेना है, इसका भी सोल्यूशन बताएंगे। अब बात कर लेते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में रिसेंट के फॉर्म अर्शदीप सिंह का अच्छा है, हेड टू हेड मुकाबले भी अच्छा है। फॉर्म में एक मुकाबले खेले हैं, चार विकेट निकाले हैं इंडिया के खिलाफ। महेश तीक्ष्णा का खास विकेट नहीं मिल रहा है इंडियन टीम के खिलाफ। महेश तीक्ष्णा को बहुत अच्छे से खेल लेता है इंडिया का बैट्समैन। एम सिराज का लाइनअप में नाम शामिल है और खास प्रदर्शन नहीं किया है, एक मुकाबले में एक विकेट है। रवि बिश्नोई का रिसेंट के फॉर्म अच्छे हैं, हेड टू हेड मुकाबले अच्छे नहीं है। दो ने एक मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबले में नौ विकेट निकाला है। अभी फ़िलहाल के लिए लाइनअप में इनका नाम शामिल नहीं है। फिर भी मैं एक्स्ट्रा बॉलर या एक्स्ट्रा ऑलराउंडर या बैट्समैन को इसलिए बता देते हैं ताकि टॉस होने के बाद बहुत से प्लेयर ऐसे होते हैं जिनका लाइनअप में नाम शामिल नहीं होता है, उन्हें खेलने का मौका मिल जाता है, और जिसका लाइनअप में नाम शामिल होता है उन्हें खेलने का मौका भी नहीं मिलता है। सबसे पहले मैं आप लोगों को विकेट कीपर सेक्शन में बात कर लेते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूं, तो इसलिए यहाँ पर हर कोई केडे मिश्रा को लेकर जाएगा, ओपनर है। तो मैं आज संजू सैमसन को लेकर जाएंगे और केडे मिश्रा, इन दोनों को लेकर जाएंगे, दोनों को लेकर जाएंगे क्योंकि दोनों का बैटिंग ऑर्डर भी ठीक है। संजू सैमसन का भी कम है, मुझे संजू सैमसन यूनिक हो जाएगा, केडे मिश्रा सेव हो जाएगा।
अब मैं बैट्समैन में लेता हूँ। बैट्समैन में देखिए रिसेंट के फॉर्म को देखते हुए अनुसार जायसवाल को लूँगा, सूर्या कुमार यादव, पादु निशंका, ये तीन बैट्समैन से मैं अभी ज़्यादा नहीं लूँगा। अब यहाँ पर तीन बैट्समैन सेव लिया हूँ। क्यों लिया हूँ? क्योंकि यही तीन बैट्समैन बैलेंस है, रीढ़ की हड्डी है, यही बैलेंस बनाकर रखेगा टीम को। अब मैं ऑलराउंडर सेक्शन में लेता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में हसरंगा खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन आज मुझे लगता है हसरंगा करने वाला है दंगा। हार्दिक पांड्या को लिया हूँ, अक्षर पटेल को लिया हूँ। इन्हें लेने के बाद देखिए अगर रियान पराग खेलेगा तो रियान पराग को मैं ले लूँगा। अब यहाँ पर चार ऑलराउंडर लेने के बाद देखिए अब बैट्समैन में रवि बिश्नोई को लिया हूँ बॉलर सेक्शन में। रवि बिश्नोई को लेने के बाद देखिए यहाँ पर पादु निशंका को लिया हूँ। सात चार का मेरा कॉम्बिनेशन हुआ है। दो मैं श्रीलंका का बॉलर लिया हूँ और एक बॉलर श्रीलंका को, एक इंडिया को लिया हूँ। अब यहाँ पर मैंने चार ऑलराउंडर लिया हूँ। चार ऑलराउंडर में से तीन ऑलराउंडर इंडिया का है, मात्र एक ऑलराउंडर श्रीलंका का है। अब यहाँ पर देखिए मैंने तीन बैट्समैन सेव लिया हूँ और दो विकेट कीपर लिया हूँ। और इससे पहले मैं आप लोगों को एक बात और जानकारी दे देते हैं। आपस में हेड टू हेड मुकाबले अभी रिसेंट के मुकाबले में तेरह मुकाबले खेले हैं। तेरह मुकाबले में से श्रीलंका जो है मात्र चार मुकाबले जीते हैं, इंडियन जो है वो नौ मुकाबले जीते हैं हेड टू हेड। और जिस ग्राउंड पर मुकाबला होगा उस ग्राउंड पर अभी तक पच्चीस मुकाबले हुए हैं। पच्चीस मुकाबले में से इंडिया जो है वो इक्कीस मुकाबले जीत कर आए हैं उस ग्राउंड पर। आ, और इंडिया जो तीस मुकाबले हुआ है, तीस मुकाबले में इंडिया जो है इक्कीस मुकाबले जीत कर आए हैं और वहाँ पर श्रीलंका नौ मुकाबले जीत कर आए हैं। यानी दोनों का चांस तो खास नहीं है, श्रीलंका थोड़ा वीक है, लेकिन आज पल्ला भारी भरने वाला है। मैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी श्रीलंका का ऑलराउंडर को जरूर दूंगा। यहाँ पर मैं कैप्टन देखिए विंडोसर हसरंगा को कम है, मैं आज कैप्टन के रूप में विंडोसर हसरंगा को दूंगा और वाइस कैप्टन के रूप में यहाँ पर अक्षर पटेल या हार्दिक पांड्या में से मैं किसी एक को दूंगा। मैं फिलहाल के लिए हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन, कैप्टन हसरंगा को दे रहा हूँ। अब मैं सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।
औंठा वाला लागी।
आठ एगो लए कऽ
हमरा रुको ने।
एनाहिते लए लेबै तब एगो दू दिअ पाँच रुपैआमे हमरा दस रुपैआ पड़तै कहै छै पाँच रुपैआके।